Welcome to lecture of Cisco packet tracer. इस लेक्चर में हम cisco packet tracer, जो कि हमें पता है cisco का एक सिमुलेटर है, उसके अंदर एक प्रैक्टिकल परफॉर्म करेंगे जिसमें हमारा एक प्रोटोकॉल होता है जिसको हम बोलते हैं dhcp, dynamic host configuration protocol. हम इस प्रोटोकॉल को देखेंगे कि हम किस तरह से इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए dhcp protocol है क्या। हम जब किसी नेटवर्क को configure करते हैं तो हमें जो हमारी नेटवर्क डिवाइसेस होती हैं, जिस तरह हमारे systems हो गए, उसमें कंप्यूटर्स हो गए, लैपटॉप हो गए, जो भी नोड डिवाइसेस हो गई, हमें उन डिवाइसेस को configure करना पड़ता है। configure करने से मुराद उनको ip address assign करने पड़ते हैं। मसलन एक नेटवर्क है, मैं उसमें कहता हूँ टेन पीसी हैं, तो मुझे उन टेन पीसीज को ip address assign करना पड़ेगा। तो डायनामिक होस्ट configuration प्रोटोकॉल का फ़ायदा ये है कि हम जो एड्रेस हैं वो ऑटोमेटिकली systems को असाइन हो जाएंगे अगर हम dhcp को configure कर लें। ऑटोमेटिकली असाइन करने का फ़ायदा क्या होता है, एक तो ये प्रोटोकॉल हम वहाँ पे यूज़ करते हैं जहाँ पे हमारे पास नेटवर्क में बहुत सारे सिस्टम हो, और जब हम मैनुअली एड्रेस असाइन करेंगे तो एरर के चांसेस बढ़ जाते हैं, ip address में कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है या कोई टाइपो एरर आ जाता है, या हमें कई दफ़ा नहीं पता लगता कि हम किसी और क्लास का ip address दे देते हैं, या इस तरह से काफ़ी कह लें कि जब ह्यूमन एज अ ह्यूमन हम उसको मैनुअली कर रहे होते हैं, एक एक सिस्टम को ip address assign कर रहे होते हैं, उसमें गलती के चांसेस ज़्यादा होते हैं और उसमें टाइम भी काफ़ी ज़्यादा लगता है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम इसको dhcp को सर्वर को एक configure कर सकते हैं, यानी एक सर्वर लेंगे जिस पे ये प्रोटोकॉल हम implement करेंगे और उस प्रोटोकॉल के थ्रू हम क्या करेंगे कि जितने भी नेटवर्क में डिवाइसेस होंगी उनको हम ip address automatically assign कर देंगे। तो हम इसको प्रैक्टिकली करके देखते हैं इसमें कि अपने सिमुलेटर में कि ये काम किस तरह से हो सकता है। तो सबसे पहले हमें कुछ डिवाइसेस चाहिए होंगी। बॉटम में मेरे पास डिवाइसेस आ रही हैं, देखें एंड डिवाइसेस मेरे पास आ रहा है लिखा हुआ, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरी कुछ डिवाइसेस हैं। मैं सिस्टम ले लेता हूँ, पीसी लिखा हुआ है एक सिस्टम, ये हम इस तरह करते हैं तीन पीसी सेलेक्ट कर लेते हैं। ये मैंने थ्री पीसी सेलेक्ट कर लिए। आ, इनका नाम हम चेंज कर सकते हैं, यानी अपनी जो भी रिक्वायरमेंट हो उसके मुताबिक इनकी नेमिंग कर सकते हैं। मसलन मैं इसको नाम दे देता हूँ पीसी वन, ठीक है। इसी तरह से इसको भी मैं कर देता हूँ पीसी टू है, और यहाँ पे मैं कर देता हूँ इसको पीसी। तो ये हम इस तरह से असाइन कर सकते हैं। अब हमने इनको किसी डिवाइस के साथ कनेक्ट करना है, तो यहाँ पे ये डिवाइसेस हैं, हम स्विच ले लेते हैं, यहाँ पे एक स्विच ला के रखते हैं और इस स्विच के साथ इनको कनेक्ट कर देते हैं। कनेक्शन के लिए हमारे पास ये साइन नज़र आ रहा है कनेक्शन का, इस पे हम क्लिक करते हैं और ये जो सबसे पहले है यहाँ पे लेके जाऊँ तो बॉटम में देखें लिखा नज़र आ रहा है ऑटोमेटिकली चूज कनेक्शन, ठीक है, ऑटोमेटिकली चूज कनेक्शन टाइप लिखा आ रहा है यहाँ पे। तो मैं इससे ऑटोमेटिकली भी कनेक्ट कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे ये कनेक्शन हो गया, ठीक है। और दूसरा कनेक्शन मैनुअली किस तरह, मुझे पता होना चाहिए कि कौन सी केबल यूज होनी है, तो यहाँ पे copper straight through cable use होनी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं और बॉटम में लिखा आ रहा है कॉपर स्ट्रेट थ्रू। इस पे मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पे क्लिक करूंगा तो मेरे से पूछता है कौन सी पोर्ट में लगाएंगे। मैं फास्ट ईथरनेट ज़ीरो पे इसको कनेक्ट करता हूँ और इधर से ये मेरे जो स्विच है, स्विच की पोर्ट्स नज़र आ रही हैं, तो मैं यहाँ पे फर्स्ट पोर्ट में लगा दूंगा। इस तरह से भी कनेक्शन हो सकता है। तो हमने इन सिस्टम्स को कनेक्ट कर लिया। आप देखें ये जो ऑरेंज डॉट नज़र आ रहा है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अभी ये वाला लिंक अप हो रहा है, लिंक अप नहीं है। जब ये ग्रीन हो जाएगा इसका मतलब है ये लिंक अप हो गया, क्योंकि हमारा जो स्विच है जब उसके साथ हम कनेक्शन करते हैं तो उसको थोड़ा सा इनिशियलाइज होने में टाइम लगता है। तो ये हमने कनेक्ट कर दिए। अब हमें ज़रूरत क्या पड़ेगी, एक हमें हम सर्वर डिप्लॉय कर देते हैं जो कि हमारा dhcp server हम उसको कह देंगे। यहाँ पे हमारे पास डिवाइसेस में अगर मैं आया तो मेरे पास यहाँ पे है सर्वर, मैंने इस पर क्लिक किया और यहाँ पे हमने सर्वर को ला के रख दिया। थोड़ा सा इसको हम जूम कर लेते हैं ताकि विजिबिलिटी जो है वो कुछ और बेहतर हो जाए। इस तरह से I think कि अब ज़्यादा बेहतर इसकी विजिबिलिटी हो जाएगी। इस सिस्टम को इधर रख देते हैं और ये हमारे पास सर्वर भी आ गया। अब ये देखें ये हमारा सर्वर है, ठीक है। हम क्या करेंगे, सर्वर को भी स्विच के साथ कनेक्ट कर देते हैं। मैं यहाँ से ऑटो कनेक्शन लेता हूँ और ये स्विच और सर्वर इनको भी मैंने कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे भी ये लिंक भी अप हो रहा है, ये ऑटोमेटिकली ग्रीन हो जाएगा। अब इशू ये है कि आप अगर यहाँ पे आएँ, जिस तरह हमारी जो packet tracer से रिलेटेड पहली वीडियोस हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं कि मैनुअली कैसे असाइन करते हैं ip address. तो अगर मैं इसको क्लिक करूं यहाँ पे और इधर डेस्कटॉप में आ जाऊं आईपी configuration, अभी देखें ip address नहीं है यहाँ पे, कोई ip address यहाँ पे असाइन नहीं है। हम ये असाइन नहीं करेंगे, हम dhcp के थ्रू करवाएंगे। अच्छा, इस सर्वर का हम नाम रख देते हैं dhcp, कि ये हमारा dhcp server है। dhcp mean dynamic host configuration protocol इस सर्वर पे जो है वो रन करेगी। तो अब हम इधर से सर्वर पे क्लिक करते हैं। करने के बाद यहाँ पे क्लिक किए, देखें हमारे पास आ गया डेस्कटॉप, आईपी configuration में चले जाते हैं और यहाँ पे हम इसको कोई एड्रेस दे देते हैं। एड्रेस हम किसी भी क्लास का दे सकते हैं। मैं फॉर एग्जांपल क्लास सी का एड्रेस ले लेता हूँ 192, क्योंकि मुझे पता है कि क्लास सी जो है वो यहाँ से 192 से स्टार्ट होती है। 192.10.1.1 ये मैंने एड्रेस दे दिया। यहाँ पे क्लिक करूंगा, सबनेट मास्क ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगा। अभी हमें ज़रूरत नहीं है डिफ़ॉल्ट गेटवे वगैरह की भी ज़रूरत नहीं है। आ, अगले लेक्चर्स में हम देखेंगे कि हमें यहाँ पे भी एड्रेस देना पड़ता है, वो क्यों देना पड़ता है। अभी फ़िलहाल हम इसको ऐसे ही छोड़ रहे हैं क्योंकि सिर्फ इसको configure करने लगे हम सिंगल नेटवर्क में। तो मैंने ये एड्रेस दे दिया, इस एड्रेस को हम कॉपी कर लेते हैं।
अब यहाँ पे देखें सर्विसेज, ऊपर डेस्कटॉप के साथ लिखा हुआ सर्विसेज, मैं सर्विसेज में गया और ये मेरे पास कुछ सर्विसेज आ रही हैं। इन सर्विसेज में मैंने क्लिक कर दिया dhcp पे, इसको मैक्सिमाइज कर लेते हैं तो कुछ इस तरह का मेरे पास इंटरफेस आ गया। यहाँ पे मैं ये सर्विसेज जो हैं इनको करवा दूंगा ऑन, और यहाँ पे देखें डिफ़ॉल्ट गेटवे, डिफ़ॉल्ट गेटवे में मैं यहाँ पे एड्रेस दे देता हूँ, वही जो मैंने उसका अपने सर्वर को जब configure कर रहा था जो एड्रेस दिया था one nine two dot ten dot one dot one. ठीक है, इस एड्रेस को हम क्या करेंगे, ये वाला एड्रेस हमारा आ गया, इसको हम यहाँ पे ऐड करवा देंगे। पूल नेम ऑलरेडी एग्जिस्ट, ठीक है, हम इसको सेव करवा देंगे डायरेक्ट। हमने इसको सेव करवा दिया। पूल नेम से मुराद था कि ये यहाँ पे सर्विस पूल, पूल नेम है, सर्वर पूल, इसको चेंज भी कर सकते हैं, हम ऐसे ही रहने देते हैं, अगर चेंज करना हो तो हम कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखें ये सेव हो गया हमारे पास, ठीक है। और अब हमें बता रहे हैं कि मैक्सिमम नंबर ऑफ यूजर 255, यानी 255 IP addresses automatically assign हो जाएंगे। इसको हम बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। ये स्टार्ट एड्रेस है कि कहाँ से स्टार्ट होगा और वो सारी चीज़ें, तो हमने इसको सेव करवा देना है। और ये आपने मेक श्योर करना है कि सर्विसेज ऑन है, यहाँ से सर्विसेज भी ऑन है। तो इसको अब हम करते हैं क्लोज। यहाँ पे मैं आ जाता हूँ अपने सिस्टम पे, इस पे मैंने क्लिक किया, आईपी configuration में गया और ये देखें लिखा हुआ dhcp, मैं dhcp पे क्लिक कर देता हूँ। DHCP request successful, request successful हो गई और ये देखें ये वाला ip address assign हो गया। डिफॉल्ट गेटवे भी उसने खुद ही, डिफॉल्ट गेटवे से क्या कि ये जो हमारा सर्वर का एड्रेस था उसने वो भी सिलेक्ट कर लिया कि यहाँ से जो है वो असाइन हो रहा है इसको ip address. तो dhcp request successful, देखें ऑटोमेटिकली हो गया, हमें मैनुअल नहीं करना पड़ा। तो ये उस वक्त फायदेमंद है अगर हमारे पास एक नेटवर्क में बहुत सारे systems हैं, तो मैनुअली करने के बजाय हम ऐसे कर सकते हैं। अब देखें PC2 पे आया, मैंने यहाँ पे क्लिक किया, डेस्कटॉप में गया, आईपी configuration, और यहाँ पे देखें dhcp पे मैंने क्लिक किया, रिक्वेस्टिंग ip address और dhcp request successful, successful हो गई। इसको भी उसने उसी क्लास का एक एड्रेस असाइन कर दिया। इसी तरह मेरे पास जो थर्ड सिस्टम है इस पे मैंने क्लिक किया, डेस्कटॉप आईपी configuration में गया और यहाँ पे dhcp पे क्लिक किया। तो आप इस तरह देखेंगे कि ये ऑटोमेटिकली एड्रेस असाइन हो गया, dhcp request successful. तो हमने ये dhcp जो हमारा सर्वर है, ये dhcp के प्रोटोकॉल के थ्रू हमने इनको ip addresses assign किए। एक इससे हम कह सकते हैं कि हम एक एक बेहतर किस्म की आईपी एड्रेसिंग कर सकते हैं जिसमें एरर के चांसेस कम होंगे और हमारी कुछ कह लें कि जो ip addresses है उनकी वेस्टेज भी कम हो जाएगी कि हमें नहीं ये याद रखना पड़ेगा कि पहले सिस्टम को कौन सा दिया था, सिस्टम नंबर 10 को कौन सा दिया था, तो ये ऑटोमेटिकली configure हो जाएंगे। अब हम देख सकते हैं कि ये सही configure हुए हैं या नहीं। तो यहाँ से मैं एक PDU ले लेता हूँ, PC1 पे क्लिक किया, यहाँ से PC3 पे किया, यहाँ पे बॉटम में लिखा आ रहा है सक्सेसफुल, वन से थ्री तक मेरी कम्युनिकेशन भी सक्सेसफुल हो जाएगी। तो ये एक सिंपल वे था dhcp server को configure करने का। अभी हमने सिर्फ एक नेटवर्क के लिए किया है, मल्टी नेटवर्क होंगे उसमें ये किस तरह से configure करते हैं हम आने वाले लेक्चर्स में उनको भी देखेंगे। तो फिलहाल हमने इसको एक सिंगल नेटवर्क के लिए dhcp server को implement किया या dhcp protocol को implement किया। तो उम्मीद है ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि हम packet tracer के अंदर dhcp protocol को किस तरह से implement करते हैं और dhcp को implement करने का फायदा क्या है। Thank you.